नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग क्लास इलेवेंथ मैथ का best question of complex number का क्वेश्चन नंबर थ्री से देखने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर टू तक देख लेते थे, आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले इस वीडियो को जाकर देखिए, तब ये सीरीज आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें क्या करें कि express the following expressions in the form of a plus i b. हम लोग को ये एक्सप्रेशन दिया गया three plus i root under five into में three minus i root under five upon में root three plus root under two i minus root under three minus i root under two. इसको हम लोग क्या करना है, ए प्लस आई बी के फॉर्म में लिखना है। ए प्लस आई बी का मतलब हो गया real part plus imaginary part के फॉर्म में हम लोगों को लिखना है। और ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे गिवन एक्सप्रेशन, लिखेंगे गिवन एक्सप्रेशन, जो एक्सप्रेशन दिया इसको कॉपी कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए यहाँ पे है थ्री प्लस ये i root under five into three minus i root under five upon में ये root under three plus root under two i, ये minus root under three minus यह आई रूट अंडर टू। आगे देखिए यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे three plus i root under five है और यहाँ पे three minus i root under five है। जो टर्म यहाँ पे है वही टर्म यहाँ पे है और जो टर्म यहाँ पे है वही टर्म यहाँ पे, बीच में डिफरेंस किसका है, प्लस माइनस का। इसको हम लोग यदि ए लेट करते हैं तो ये भी ए हो गया, इसको बी लेट करते हैं तो ये भी बी हो जाएगा। तो ए प्लस बी और यहाँ पे a minus b, a plus b into minus b क्या होता है, a square minus b square. A का स्क्वायर, ए कितना है थ्री है तो थ्री का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो बी कितना है आई रूट अंडर फाइव का होल स्क्वायर अपॉन में देखिए ये root under three plus root under two i minus इसको मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस रूट अंडर थ्री और ये माइनस प्लस हो जाएगा माइनस ये आई रूट अंडर टू। आगे देखिए ये माइनस रूट थ्री से प्लस रूट थ्री यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो थ्री का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा nine minus i root under five का स्क्वायर करें तो आई का स्क्वायर और ये हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा फाइव। फिर से यहाँ समझिए कि आई रूट अंडर फाइव का स्क्वायर तो आई का स्क्वायर आई स्क्वायर हो गया इंटू रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा फाइव अपॉन में ये हो जाएगा रूट अंडर टू आई, ये हो जाएगा प्लस, देखिए आई रूट अंडर टू को आप ऐसे भी लिख सकते हैं root under two i, i इसके रूट टू के पहले था, इसको हम बाद में लिख सकते हैं प्रोडक्ट में, तो आगे पीछे लिखने से कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। देखिए हो जाएगा नाइन माइनस, देखिए आई स्क्वायर का वैल्यू क्या होता है माइनस वन होता है, ये हो जाएगा हम लोग को minus one into five upon में root under two i plus root under two i same term है, तो ट्वाइस ऑफ क्या हो जाएगा रूट अंडर टू आई हो जाएगा।
आगे देखिए ये हो जाएगा नाइन और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा फाइव अपॉन में two root under two i. आगे देखिए तो नाइन प्लस फाइव हो जाएगा हम लोग को फोर्टीन अपॉन में टू रूट अंडर टू और ये आई, टू से इसको कैंसिल कर दीजिए तो हो गया सेवन, हो जाएगा सेवन अपॉन में रूट अंडर टू और आई। आगे देखिए अब यहाँ पे दोस्तों देखिए नीचे में यहाँ पे आयोटा है तो नीचे में आयोटा यहाँ पे रहना नहीं चाहिए, कॉम्प्लेक्स नंबर में कभी भी दोस्तों डिनोमिनेटर में आयोटा नहीं रहेगा। अब इसको आयोटा हटाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको रेशनलाइज कर देंगे, साथ में यहाँ पे इरेशनल नंबर है तो रूट अंडर टू आई से इसको हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे। ये हो जाएगा सेवन अपॉन में root under two i into ये root under two i upon में हो जाएगा रूट अंडर टू आई। आगे देखिए क्योंकि ये रूट अंडर टू आई है, रूट टू क्या है इरेशनल है और आई, ये रूट अंडर टू आई से हम लोग क्या किया इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिए, ये हो जाएगा seven root under two i upon में root two into root two. तो देखिए रूट टू आई यहाँ है, रूट टू आई यहाँ पे, ये रूट अंडर टू आई का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर हो जाएगा। आगे देखिए तो हो जाएगा seven root under two i upon में रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा टू इंटू आई स्क्वायर हो जाएगा, रूट टू का स्क्वायर और आई का स्क्वायर, तो हो जाएगा seven root under two i upon में ये टू इंटू ये हो जाएगा माइनस वन। ओके आगे देखिए ये हो जाएगा seven root under two i upon में ये हो जाएगा माइनस टू। अब इसे आगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, निगेटिव साइन चला जाएगा ऊपर तो हो जाएगा माइनस, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो निगेटिव साइन चला जाएगा ऊपर, तो जाएगा minus seven root under two i upon में टू। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हम लोग को लिखना था ए प्लस आई बी के फॉर्म में, ए प्लस आई बी, तो यहाँ पे देखिए सिर्फ यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट आया, रियल पार्ट तो यहाँ पे आया नहीं है। यहाँ पे इसको जीरो प्लस रियल पार्ट यहाँ कुछ नहीं था तो यहाँ पे यहाँ हम क्या किया जीरो लगा दिए और ये इमेजिनरी पार्ट यहाँ पे कितना है minus seven root under two i upon में टू। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या फाइनल आंसर आप ऐसे भी लिख सकते हैं, a plus i b equal to, ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, ये फाइनल इसको आप इतना जो आया है ये रिजल्ट इसी को लिख लीजिए, हो जाएगा minus seven root under two i upon में टू। यही दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसमें देखें कैसे हम लोग एक्सप्रेशन दिया गया इसको ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट किए हैं। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर हम लोगों को ये दिया गया है, कह रहा find the conjugate of three minus two i into में है two plus three i upon में one plus two i into में टू माइनस थ्री आई।
देखिए इसका हम लोग को क्या करना है, कॉन्जुगेट्स निकालना है। तो कॉन्जुगेट्स के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, देखेंगे कि ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर दिया गया ए प्लस आई बी के फॉर्म में दिया गया है कि नहीं। यदि ए प्लस आई बी के फॉर्म में नहीं दिया गया तो हम लोग पहले क्या करेंगे, उसको कन्वर्ट करेंगे। देखिए कॉन्जुगेट्स का कंसेप्ट यहाँ पर हम लोग देखते हैं पहले। जैसे मान लीजिए कोई कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर को हम किससे इंडिकेट करते हैं, जेड से। तो मान लीजिए यहाँ पे टू प्लस थ्री आई दिया गया है, तो टू प्लस थ्री आई का मतलब क्या होगा, ये रियल पार्ट है और ये इमेजिनरी पार्ट है। जब हम लोग को real part plus imaginary part के फॉर्म में दिया रहेगा तो कॉन्जुगेट हम लोग क्या बोलते हैं, जेड बार बोलते हैं। इसमें क्या होता है, सिंपल सा कंसेप्ट है कि इमेजिनरी पार्ट के पीछे का साइन क्या होता है, चेंज होता है। रियल पार्ट को एज it is copy कर लीजिए और इमेजिनरी पार्ट यहाँ पे है, इसके पीछे का साइन क्या है, प्लस है, ये हो जाएगा माइनस हो जाएगा और यहाँ पे three I as it is हो गया। फिर समझिए यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई कॉम्प्लेक्स नंबर हम लोगों को फाइव माइनस सिक्स आई दिया गया है, ओके, कॉन्जुगेट्स यानी कि जेड बार क्या हो जाएगा, रियल पार्ट का एज it is copy कर लीजिए फाइव, इमेजिनरी पार्ट के पीछे का साइन क्या है, यहाँ माइनस है तो इसका उल्टा लिखिए यहाँ प्लस लिख दीजिए और ये सिक्स आई हो गया। I hope दोस्तों ये चीज आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कॉन्जुगेट्स कैसे निकालते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि ये जो हम लोग एक्सप्रेशन दिया गया ए प्लस आई बी के फॉर्म में तो यहाँ पे है नहीं, सबसे पहले ए प्लस आई बी, क्योंकि यहाँ पे देखिए फ्रैक्शन में है यहाँ पे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ए प्लस आई बी के फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे गिवन एक्सप्रेशन, लिखेंगे गिवन एक्सप्रेशन, यह three minus two i into two plus three i upon में यह वन प्लस टू आई और इंटू में क्या है टू माइनस आई। अब देखिए न्यूमरेटर में भी प्रोडक्ट के फॉर्म है और डिनोमिनेटर में प्रोडक्ट के फॉर्म है, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो इस थ्री से क्या कीजिए, दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री इंटू टू हो गया six plus three into three i हो जाएगा nine i, minus two i को दोनों से मल्टीप्लाई करें तो minus two i into two हो जाएगा माइनस फोर आई, और ये माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, और टू को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो हो जाएगा सिक्स, और आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो आई स्क्वायर अपॉन में इस वन से क्या करें, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एज it is होगा टू माइनस आई, अब ये टू आई से दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, टू आई इंटू टू हो जाएगा प्लस फोर आई, और प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस, ये टू आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा टू आई स्क्वायर। आगे देखिए तो हो जाएगा सिक्स, नाइन आई में से फोर आई जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव आई, ये minus six into i square, i square का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस वन अपॉन में हो जाएगा टू, ठीक है फोर आई में से आई जाएगा तो हो जाएगा प्लस थ्री आई, ये हो जाएगा minus two into i square का वैल्यू माइनस वन। आगे देखिए ये हो जाएगा six plus five i, minus minus हो जाएगा प्लस, हो जाएगा सिक्स अपॉन में ये हो जाएगा टू प्लस थ्री आई, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस टू इंटू वन हो जाएगा टू हो जाएगा। आगे देखिए सिक्स प्लस सिक्स हो गया twelve plus five i upon में टू प्लस टू हो जाएगा फोर प्लस थ्री आई। अभी दोस्तों देखिए नीचे में यहाँ पर आयोटा है, तो नीचे में कॉम्प्लेक्स नंबर आयोटा नहीं रहना चाहिए, डिनोमिनेटर में आयोटा नहीं रहना चाहिए। इसको हम लोग क्या करेंगे, रैशनलाइज कर देंगे। देखिए twelve plus five i as it is upon में four plus three i as it is. इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इसके अपोजिट साइन से, फोर प्लस थ्री आई है, इसका अपोजिट साइन क्या हो जाएगा फोर माइनस थ्री आई अपॉन में ये हो जाएगा फोर माइनस थ्री आई। आगे देखिए अब इस ट्वेल्व से क्या करेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, तो ट्वेल्व इंटू फोर हो जाएगा forty eight minus twelve into three i हो जाएगा thirty six i, five i को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी आई हो जाएगा, और प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा minus five three fifteen i square upon में देखिए जो टर्म यहाँ पे है वही टर्म यहाँ पे है, और जो टर्म यहाँ पे है सेम टर्म यहाँ पे, तो इसको ए लेट कीजिए तो ये भी ए हो गया, इसको बी लेट करेंगे तो ये बी हो जाएगा, बीच में साइन प्लस का है ए प्लस बी, और यहाँ माइनस का साइन है a minus b. A plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square होता है, ए का स्क्वायर यानी कि फोर का स्क्वायर, फिर हो जाएगा यहाँ पे माइनस बी का स्क्वायर, तो बी के जगह कितना है थ्री आई है, तो थ्री आई का स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लीजिए, देखिए हो जाएगा हम लोग फोर्टी एट, देखिए ट्वेंटी आई में से थर्टी सिक्स आई जाएगा कितना हो जाएगा माइनस सिक्सटीन आई हो जाएगा, और ये हो जाएगा minus fifteen into i square. I square का वैल्यू कितना होता है याद रखिएगा कि आई स्क्वायर इक्वल टू कितना होता है माइनस वन होता है। ओके आगे देखिए ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस थ्री आई का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन आई स्क्वायर, तो forty eight minus sixteen i minus minus हो जाएगा प्लस फिफ्टीन अपॉन में sixteen minus nine into i square का वैल्यू माइनस वन। आगे देखिए तो फोर्टी एट प्लस फिफ्टीन ये हो जाएगा sixty three minus sixteen i upon में ये हो जाएगा सिक्सटीन और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस नाइन। आगे देखिए sixty three minus sixteen i upon में हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। देखिए ऊपर में दो टर्म है, नीचे में सिंगल टर्म है, तो अलग अलग डिवाइड कर दीजिए, तो हो जाएगा सिक्सटी थ्री अपॉन में twenty five minus sixteen upon में ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा आई। तो देखिए ये क्या है, रियल पार्ट है और ये क्या है, इमेजिनरी पार्ट है, यानी कि ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है, क्योंकि आप प्लस यहाँ पर ए प्लस आई बी का मतलब हो गया कि आपके ये यहाँ पे प्लस है होना चाहिए, तब इसको हम लोग प्लस ऑफ माइनस तो लिख ही सकते हैं। तो real real part plus imaginary part के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है, यानी कि इसको हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर लेट कर सकते हैं। लिखेंगे यहाँ पे कि therefore a plus i b equal to कितना, सिक्सटी थ्री अपॉन में twenty five minus sixteen upon में ट्वेंटी फाइव और ये हो गया आई। तो ये ए प्लस आई बी के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है, इसका मतलब ये कॉम्प्लेक्स नंबर है। लिखेंगे z equal to, यहाँ लिखेंगे let z equal to sixty three upon में twenty five minus sixteen upon में ट्वेंटी फाइव और ये आई। इसका कंजुगेट्स हम लोग को निकालना, तो लिखेंगे देयरफॉर कंजुगेट्स को किसे इंडिकेट करते हैं, जेड बार से। इसका क्या हो जाएगा, रियल पार्ट तो एज it is, यानी कि सिक्सटी थ्री अपॉन में ट्वेंटी फाइव, और इमेजिनरी पार्ट के पीछे का साइन क्या होगा, चेंज होगा। तो इमेजिनरी पार्ट के पीछे साइन क्या है, निगेटिव है यहाँ पे, ये हो जाएगा प्लस सिक्सटीन अपॉन में ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा आई। इमेजिनरी पार्ट का क्या होता है, अपोजिट साइन होता है, यदि नेगेटिव था तो यहाँ पे पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव था तो यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा। यही दोस्तों इसका फाइनल आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। I hope दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो तो कमेंट जरिए पूछ भी सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने का तरीका यदि आप लोग पसंद आए, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों कमेंट करके बताइए ये कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आया कि नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you so much.